Hi, I'm Sushmita Banerjee. आज हम बात करेंगे कि वो कौन सी तीन चीज़ें हैं जो हमें रोज़ करना चाहिए। नहीं, खाना पीना सोना पॉटी करना, इन सब के बारे में मैं नहीं बोलने वाली हूँ, ये तो आपको पता ही है। ये मैं नहीं भी बोलूँगी तो भी आप रोज़ ही करोगे। तो video को शुरू करने से पहले मैं पिछले video के बारे में बता देती हूँ। It was about luck. तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, spend time with yourself. तो अभी आप कहोगे, अरे हम हमेशा तो अपने साथ ही रहते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अच्छा, ये बताओ आप अपने बारे में कितना जानते हो? ये जानते होंगे कि आपका पसंद नापसंद क्या है, पर उससे ज़्यादा क्या? ज़्यादातर टाइम तो हम दूसरे चीज़ों में ही लगा देते हैं और जितने टाइम भी अकेले रहते हैं टीवी, कंप्यूटर या मोबाइल के साथ ही बिताते हैं। और खुद के साथ कितना टाइम बिताते हैं? घंटा। एक्चुअली में बात ऐसी है कि हमने कभी खुद को जानने की कोशिश ही नहीं की, बस दूसरों को जानने में टाइम बर्बाद कर दिया और फिर भी जान पाए नहीं। दोस्तों, अगर आप खुद को जान लो ना तो ज़िंदगी की ज़्यादातर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो जो चीज़ आपको खुद से अलग करती है वो खराब है, और जो चीज़ आपको खुद के पास लाती है वो अच्छा है। जैसे कि मेडिटेशन, सेल्फ केयर, ये आपको खुद के बारे में जानने में हेल्प करेगी। Number two, insert something good. पूरे दिन हम कितना कुछ करते हैं, कितना कुछ देखते हैं, कितना कुछ सुनते हैं और इतना सारा <laughs> गार्बेज भरते रहते हैं। उतना ही भरो जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो। अब गालियाँ सुनोगे तो गालियाँ ही सीखोगे ना, तो इसलिए कुछ अच्छा देखो, अच्छा सुनो और अच्छा सीखो, जिससे आपको अच्छी सीख मिले, इंस्पिरेशन मिले और आप उससे कुछ अच्छा कर पाओ। Number three, do something you are passionate about. पूरे दिन में कुछ ऐसा भी तो होना चाहिए जो करने में हमें अच्छा लगता हो। बहुत सुन लिया दूसरों की, पर उससे क्या मिला? खुशी? वो तो उनको मिला ना, आपको क्या मिला? हाँ, पेरेंट्स की सुनना अच्छी बात है, समाज की भी सुनना अच्छी बात है, पर उनकी सुनने से उनको संतुष्टि मिलती है, आपको नहीं। तो आपको जो भी अच्छा लगता हो, अगर आप आधा घंटा भी उसके लिए निकालो तो आपको इतनी खुशी होगी ना, खुद करके देखो, समझ जाओगे। तो दोस्तों, ये थी वो तीन चीज़ें जो आपको रोज़ ज़रूर करना चाहिए।
दिन तो गुजर रहा है पर अच्छे से बीत नहीं रहा। समय निकल रहा है पर समय का अच्छा उपयोग नहीं हो रहा। ये तीन चीज़ें रोज करके देखो, फिर देखोगे कितना अच्छा परिवर्तन आया। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। तब तक के लिए good bye and spend your days effectively.